Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. A vessel whose dimensions are 30 centimeter into 20 centimeter into 15 centimeter is half filled. How many solid cube of edges 5 centimeter must be inserted in it so that the vessel become full up to the brim? यहाँ पे देखिए आपको क्या कहा गया है कि वेसल का जो डायमेंशन है वो 30 centimetre into 20 centimetre into 15 centimetre दिया हुआ है, जो कि आपकी हाफ फील्ड है, मतलब आधी भरी हुई है। और तब यहाँ पे नंबर ऑफ क्यूब आपको पूछा है जिसका डायमीटर मतलब जिसका एज आपको 5 सेंटीमीटर गिवन है, वो कितना उस वेसल के अंदर डाला जाए जिससे आपका वेसल किनारे तक फिल हो जाए। तो देखिए यहाँ पे सिंपल आपको क्या गिवन है, vessel diameter are 30 centimetre into 20 centimetre into 15 centimetre. तो यहाँ पे देखिए वॉल्यूम आपका क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड हम जानते हैं यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड आपका यहाँ पे आ जाएगा, volume of cuboid is equal to L into B into H. अब देखिए ये आपका क्या होता है, लेंथ होता है, ये विड्थ होता है, ये आपका हाइट होता है। तो यहाँ पे आपको तीनों अवेलेबल है, तो यहाँ से आपका आ जाएगा 30 इंटू ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन, जो कि आपका आ जाएगा nine triple zero centimetre cube. ये आपका आ जाएगा। यहाँ से ये क्या निकला आपका, सो वॉल्यूम ऑफ वेसल ये आपका निकला यहाँ पे, क्योंकि वेसल का वॉल्यूम हमें निकालना है। अब देखिए वॉल्यूम ऑफ वेसल यहाँ पे लग, पता लग गया हमें। अब हम यहाँ पे निकालेंगे volume of vessel of half filled, जो वेसल आपकी हाफ फिल्ड है उसका वॉल्यूम निकालेंगे हम यहाँ पे। तो क्या करेंगे, जो आपका टोटल वॉल्यूम आया था उसको क्या करेंगे, 2 से डिवाइड कर देंगे, देन ये आपका हाफ फिल्ड का वॉल्यूम निकल के आ जाएगा। नाउ यहाँ पे देखिए हम जानते हैं वॉल्यूम ऑफ क्यूब ये आपका होता है ए की पावर 3। यहाँ पे ए आपका क्या होता है, साइड ऑफ क्यूब होता है, साइड ऑफ क्यूब ये आपका होता है। अब देखिए साइड ऑफ क्यूब आपको 5 दिया हुआ है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, 5 की पावर 3 दैट इज 125 सेंटीमीटर क्यूब ये आपका हो जाएगा। तो ये आपका आ गया volume of 1 cube. सो यहाँ पे हम राइट कर देंगे वॉल्यूम ऑफ 1 क्यूब। एक क्यूब का वॉल्यूम आपका कितना आ गया यहाँ पे 125। और यहाँ पे आपको नंबर ऑफ क्यूब पूछा है यहाँ पे कि आपके कितने नंबर ऑफ क्यूब लगेंगे जिससे वो आपका आधा जो फील्ड है उसको पूरा फील्ड करने में कितना नंबर ऑफ क्यूब लगेंगे। सो यहाँ पे देखिए आपका निकल के आ जाएगा रिक्वायर्ड Number of cubes will be, ये आपका क्या हो जाएगा, जो हाफ आपका वॉल्यूम आया था वेसल का फोर फाइव ट्रिप डबल ज़ीरो, इसको डिवाइड कर देंगे वन टू फाइव वन क्यूब के वॉल्यूम से, देन ये आपका आ जाएगा थर्टी सिक्स। ये आपका कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। हैंस यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा hence thirty six solid cube filled the filled the remaining vessel. I hope you understood the explanation. Thank you.